नमस्कार, Capital TV uttar pradesh में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। देश में कई सारे अपराधी हैं, गैंगस्टर हैं, जिनकी दहशत जेल के अंदर रहते हुए भी देश में कायम है और उनमें फेमस नाम है लॉरेंस बिश्नोई का। कोई भी बड़ा घटना होती है तो ये लॉरेंस बिश्नोई उसकी जिम्मेदारी लेता है, उसका गैंग उसकी जिम्मेदारी लेता है। अब ये सच होता है या फिर दहशत फैलाने का एक ये इनका तरीका है, ये तो पता नहीं। लेकिन इसी बीच लॉरेंस बिश्नोई से जुड़े एक और शूटर का एनकाउंटर हो गया है। तो कौन है वो शूटर और क्यों हुआ है एनकाउंटर, सब कुछ आपको एक एक करके स्पेशल स्टोरी में बताते हैं। महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री और तीन बार के विधायक रहे बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद लॉरेंस बिश्नोई गैंग की चर्चा एक बार फिर से देश भर में हो रही है। वहीं पिछले महीने 12 सितंबर 2024 को Delhi के Greater Kailash में अफगानी मूल के जिम संचालक नादिर शाह की हत्या कर दी गई, जिसके बाद Delhi Police की स्पेशल सेल और Mathura Police के जॉइंट ऑपरेशन में हत्या के आरोपी का एनकाउंटर हुआ, जिसका तार भी लॉरेंस बिश्नोई गैंग से जुड़ रहा है। पुलिस को मिली बड़ी कामयाबी, शार्प शूटर का हाफ एनकाउंटर, लॉरेंस और हाशिम बाबा से कनेक्शन, पुलिस खुलासे से मचा हड़कंप। 12 सितंबर अफगानी मूल के नादिर शाह की जिम से बाहर निकलने पर गोलियां बरसाकर हत्या कर दी जाती है। घटना रात करीब दस बजकर पैंतालीस मिनट पर हुई। शूटर ने जिम मालिक को करीब छह से आठ गोलियां मारी। उसे मैक्स हॉस्पिटल लाया गया, लेकिन तब तक मौत हो चुकी थी। मृतक की पहचान 35 साल के नादिर शाह के रूप में हुई। वो सीआर पार्क का रहने वाला था और पार्टनरशिप पर जिम चलाता था। पुलिस जांच में सामने आया कि नादिर शाह की हत्या के तार लॉरेंस बिश्नोई और हाशिम बाबा से जुड़े हुए हैं, जहां खुलासा होता है कि इस हत्याकांड को लॉरेंस बिश्नोई और हाशिम बाबा गैंग के शूटर Yogesh उर्फ राजू ने अंजाम दिया था, क्योंकि लॉरेंस बिश्नोई गैंग के गैंगस्टर रोहित गोदारा ने पूरी वारदात की जिम्मेदारी ली। रोहित गोदारा ने सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए लिखा, तिहाड़ में बंद हमारे भाई समीर बाबा का मैसेज आया था कि वो यानी कि नादिर हमारे दुश्मनों के साथ मिलकर सारे काम धंधों में अड़चन कर रहा है, इसीलिए हमने उसे मरवाया। जो भी हमारे और हमारे भाई के दुश्मन का साथ देगा उसका यही अंजाम होगा। पुलिस इस पोस्ट की जांच करती है। पुलिस को लोकल गैंग पर भी हत्या का शक था। लोकल पुलिस के अलावा क्राइम ब्रांच और स्पेशल सेल की टीम भी आरोपियों की तलाश में जुट जाती है। आरोपी वारदात के बाद से लगातार अपने ठिकाने बदल रहा था। वो रातों रात शहर बदल लेता था। स्पेशल सेल भी लगातार उसका पीछा कर रही थी। फिर पुलिस को एक दिन बड़ी कामयाबी हाथ लगी, बड़ी सफलता हाथ लगी। Delhi Police को खबर मिली है, मिलती है कि वो मथुरा के रिफाइनरी इलाके में छिपा हुआ है। लोकल लोकेशन मिलते ही Delhi Police की Special Cell और Mathura Police की टीम वहां पहुंच जाती है। इसके बाद Special Cell यूपी की स्थानीय पुलिस के साथ मिलकर जाल बिछाती है और वारदात के कुछ दिन बाद Agra-Mathura highway पर देर रात Yogesh की पुलिस से मुठभेड़ हो जाती है। पुलिस टीम को देखते ही शूटर रेलवे फाटक की तरफ भागने लगता है और पुलिस पर फायरिंग करने लगता है। पुलिस भी फायरिंग करती है। पुलिस और बदमाश के बीच दोनों तरफ से पांच राउंड फायरिंग होती है। इस दौरान Yogesh के पैर में गोली लगती है और घायल होकर नीचे गिर जाता है। आरोपी को गोली लगने के बाद अस्पताल ले जाया जाता है। अब उसे कोर्ट में पेश किया जाएगा। मामले में आगे की कार्रवाई जारी है। जानकारी के मुताबिक पुलिस ने आरोपी के पास से बत्तीस बोर की पिस्टल, सात जिंदा कारतूस और एक मोटरसाइकिल बरामद की है। बिश्नोई और हाशिम गैंग से तार, लॉरेंस ने शार्प शूटर किया हायर। आपको बता दें कि छब्बीस साल का Yogesh बदायूं का रहने वाला है। पुलिस के अनुसार पकड़ा गया बदमाश Yogesh Hashim Baba गैंग में शामिल होकर उत्तर प्रदेश में कई हत्याओं को अंजाम दे चुका है, कई घटनाओं को अंजाम दे चुका है। इसके बाद से उसने हाशिम बाबा को छोड़कर लॉरेंस बिश्नोई गैंग का हाथ पकड़ लिया था। वर्तमान में Yogesh लॉरेंस बिश्नोई गैंग के लिए काम करता था। वो Delhi के सनसनीखेज नादिर शाह हत्याकांड में मुख्य शूटर था, जो बारह सितंबर को हुआ था। अब बात ये नादिर शाह की हत्या क्यों की गई, तो अफगानी मूल का नादिर शाह Delhi के सीआर पार्क में रहता था और वो भी अपराधी प्रवृत्ति का आदमी था। उसके खिलाफ डकैती के साथ साथ चार मामले दर्ज थे, चार केस दर्ज थे। वो गैंगस्टर कुणाल छाबड़ा का बिजनेस पार्टनर भी था। कुणाल Delhi के अंदर लगभग हर अवैध कॉल सेंटर चलाता है। कुणाल अभी दुबई में है और उसके खिलाफ गैर जमानती वारंट भी निकल चुका है। कुणाल से लॉरेंस गैंग ने पांच करोड़ रुपए मांगे थे, लेकिन नादिर ने पुलिस में अपनी पहुंच का रुतबा दिखाते हुए कुणाल से कहा कि कोई पैसे नहीं देने हैं। इसी के चलते नादिर लॉरेंस बिश्नोई के निशाने पर आ गया। उस वक्त नादिर ने लॉरेंस से बात करने की भी कोशिश की, लेकिन लॉरेंस नहीं माना। खुलासा हुआ है कि इसके बाद एक आईपीएस अफसर के कहने पर Special Cell ने लॉरेंस को रिमांड पर लिया और उसे टॉर्चर किया। लॉरेंस ने पुलिस के सामने ही कहा कि अब मैं उससे दस करोड़ रुपए लूंगा। दूसरा कारण यह भी सामने आया है कि नादिर की दक्षिणी Delhi के गैंगस्टर रवि गंगवाल और रोहित चौधरी से दोस्ती थी। इन दोनों से उत्तरी पूर्वी Delhi के गैंगस्टर हाशिम बाबा की दुश्मनी थी। इसीलिए हत्याकांड में लॉरेंस बिश्नोई ने रोहित गोदारा के जरिए हाशिम बाबा का इस्तेमाल किया। लॉरेंस ने इसमें गैंगस्टर रणदीप को भी शामिल किया, जो इस वक्त अमेरिका में है। रणदीप मूल रूप से आजमगढ़ का रहने वाला है। Yogesh को उसी ने हायर किया था। वहीं इस मामले में कुख्यात गैंगस्टर हाशिम बाबा ने Delhi Police Special Cell की पूछताछ में कई बड़े खुलासे किए हैं। तिहाड़ जेल में बंद हाशिम बाबा साबरमती जेल में बंद लॉरेंस बिश्नोई से फोन पर बात करता था। दो महीने में कई बार हाशिम बाबा ने तिहाड़ जेल से साबरमती जेल में बंद लॉरेंस बिश्नोई से बात की थी।
हाशिम बाबा नादिर हत्याकांड को अंजाम देने वाले शूटर से भी तिहाड़ जेल के अंदर से फोन पर लगातार बात करते रहता था। इतना ही नहीं, अपने परिवार से भी लगातार टच में था। पुलिस पूछताछ में यह भी सामने आ चुका है कि नादिर शाह की हत्या के बाद हाशिम बाबा ने अपना मोबाइल फोन तोड़कर जेल के टॉयलेट में फ्लश कर दिया था। Delhi Police ने इस मामले में एक और शख्स को नोटिस जारी किया था। दुबई में बैठे अनूप जुनेजा को भी नोटिस जारी किया जा चुका है। इससे पहले कुणाल छाबड़ा को भी पुलिस पूछताछ के लिए नोटिस जारी कर चुकी है। छह शार्प शूटर गिरफ्तार, कहां तक जुड़े गैंग के तार? वहीं इस मामले में स्पेशल सेल और क्राइम ब्रांच इस वारदात में शामिल कई शूटरों को पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है। इससे पहले पुलिस अधिकारियों ने बताया कि मुठभेड़ के दौरान कबीर नगर निवासी मधुर उर्फ अयान के दोनों पैरों में गोली लगी और उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया। दरअसल पुलिस के एक अधिकारी ने बताया था कि एक टीम को नरेला बवाना रोड पर मधुर की मौजूदगी के बारे में सूचना मिली, जिसके बाद टीम ने उसे पकड़ने के लिए जाल बिछाया। उन्होंने बताया कि मोटरसाइकिल पर सवार मधुर को रात करीब 9 बजे एक आवासीय परिसर के पास रुकने का इशारा किया गया, लेकिन पुलिस टीम को देखते ही उसने गोलियां बरसानी चालू कर दी। पुलिस टीम ने भी जवाबी फायरिंग की। उन्होंने बताया कि दोनों तरफ से कुल 11 गोलियां चली। अधिकारी ने बताया कि इस दौरान मधुर के दोनों पैरों में गोली लग गई। आरोपी द्वारा चलाई गई गोली उप निरीक्षक आदेश कुमार को भी लगी, लेकिन उन्होंने बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी हुई थी, इसीलिए वो बच गए। इस मामले में पुलिस ने पहले कुल 5 बदमाशों को गिरफ्तार किया है। उनमें 3 नितलेश तिवारी, विशाल वर्मा और आकाश यादव आजमगढ़ से, जबकि चौथा नवीन बालियान सोनीपत से है। पुलिस ने फिलहाल पांचों आरोपियों को अदालत में पेश किया है। आरोपियों को 10 दिन की पुलिस रिमांड पर भेजा गया है। वहीं उत्तर प्रदेश के साथ साथ कई राज्यों की पुलिस Yogesh की तलाश कर रही थी। इसी बीच बुधवार रात वो encounter के बाद पुलिस के हत्थे चढ़ गया। शूटर Yogesh को पुलिस ने encounter कर धर दबोचा। आरोपी को गोली लगने के बाद अस्पताल ले जाया गया। अब उसे कोर्ट में पेश किया जाएगा। मामले में आगे की कार्रवाई जारी है। वहीं Yogesh से पूछताछ के बाद पता चलेगा कि इस सनसनीखेज हत्या में और कौन-कौन शामिल है और इस मामले के तार कहां-कहां तक जुड़े हैं। इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर कर जरूर बताएं। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ।
पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.